एक गाँव में भोला नाम का एक व्यक्ति भगवान राम का भक्त था। वह दिन रात राम नाम जपता रहता था। जो भी मिलता उसको राम नाम की महिमा सुनाने बैठ जाता था। गाँव वाले उसे बहुत मानते थे, लेकिन उसकी पत्नी उससे बहुत दुखी रहती थी। भोला गाँव में एक हलवाई की दुकान चलाता था। वह बहुत मेहनत से मिठाइयाँ बनाता था। उसकी बनाई मिठाई दूर दूर तक लोगों को पसंद आती थी। कुछ लोग उससे राम राम करके मुफ़्त में ही मिठाई खा लेते थे। एक दिन उसकी पत्नी सुमित्रा ने कहा, तुम इतने सीधे हो कि लोग तुम्हारा फ़ायदा उठा लेते हैं। भोला बोला, मैं तो प्रभु श्री राम का नाम लेकर मिठाई बनाता हूँ। कुछ लोग खरीद लेते हैं और कुछ लोग प्रसाद समझकर खा लेते हैं। सुमित्रा ने कहा, लेकिन राम जी के चक्कर में नुकसान तो हो ही रहा है। भोला बोला, तुम्हें पता है राम जी के नाम से जो मिठाई बनाता हूँ, वह इतनी स्वादिष्ट बनती है कि ग्राहकों को बहुत पसंद आती है। सुमित्रा उसके इस स्वभाव से बहुत दुखी रहती थी। एक दिन सुमित्रा की एक सहेली उससे मिलने आई। सुमित्रा ने कहा, बहन, मैं तो अपने पति से बहुत दुखी हूँ। वे तो कुछ समझते ही नहीं कि दुकान कैसे चलती है। सहेली ने कहा, एक काम कर तू, उनकी दुकान को संभालना शुरू कर दे। कुछ दिन तू उनसे कहे कि वे मिठाई बनाएँ, बेचने का काम वह स्वयं करेगी। ऐसे में नुकसान नहीं होगा। अगले दिन सुमित्रा भोला से कहती है, सुनो जी, आप आज से मिठाई बनाओ, मैं दुकान पर मिठाई बेचूँगी। भोला बोला, ठीक है, जैसा तुम चाहो, लेकिन दो बातें याद रखना। एक तो कोई भी ग्राहक दुकान से वापस ना जाए और दूसरा, सबसे पहले भगवान का भोग लगाना। सुमित्रा दुकान पर बैठ जाती है, वह पूजा करती है, भगवान का भोग भी लगाती है। उसके बाद उसके पास ग्राहक आने लगते हैं। पहले के दिनों की तरह उसकी मिठाई खूब बिकने लगती है। तभी एक बूढ़ा आदमी दुकान पर आता है। सुमित्रा कहती है, बाबा, क्या चाहिए? बूढ़ा आदमी कहता है, बेटी, मुझे एक मिठाई खाने का मन है, लेकिन मैं खरीद नहीं सकता। सुमित्रा कहती है, बाबा, यहाँ तो बिना पैसे की मिठाई नहीं मिलती। मेरे पति पहले ही बहुत नुकसान कर बैठे हैं, अब यह सब नहीं होगा। बूढ़ा आदमी कहता है, कोई बात नहीं बेटा, वो जो राम जी को भोग लगी मिठाई है, वही मुझे दे दो। उसे तो तुम अब बेचोगी नहीं, भगवान का प्रसाद समझ कर ही दे दो। सुमित्रा बोली, नहीं बाबा, कहा ना आपको, पैसे लाओ, तभी मिठाई मिलेगी। यह सुनकर बूढ़ा आदमी वापस चला गया। शाम के समय जब भोला दुकान पर पहुँचा तो देखा भोग की मिठाई रखी है। भोला बोला, क्या हुआ, आज बाबा नहीं आए? सुमित्रा बोली, कौन बाबा? एक बूढ़ा आदमी आया था, मैंने भगा दिया।
भोला बोला, यह तूने क्या किया? जब से मैंने दुकान खोली है, हर दिन वे बाबा आते हैं और भोग की मिठाई खाते हैं। उनके आने से पहले मेरी दुकान कम चलती थी। जब से वे आने लगे, शाम तक सारी मिठाई बिक जाती है। सुमित्रा बोली, तुमने तो ना जाने कितने लोगों को मुफ़्त में मिठाई खिला दी, अब यह सब नहीं चलेगा। अगले दिन वह बूढ़ा आदमी नहीं आया। पूरे दिन सुमित्रा दुकान पर बैठी रही, लेकिन सारी मिठाई रखी रही, कोई ग्राहक नहीं आया। इसी तरह कुछ दिन और बीत गए, सारी मिठाई फेंकनी पड़ी। घर का खर्च भी चलाना मुश्किल हो गया। हारकर सुमित्रा ने कहा, मुझे लगता है आप ठीक कह रहे थे, आप जल्दी से जाकर बाबा को ढूंढ लाइए, नहीं तो हम भूखे मरने लगेंगे। भोला बोला, अब कहाँ मिलेंगे बाबा? सुमित्रा रोने लगती है। अगले दिन भोला दुकान खोलता है, भगवान राम का भोग लगाता है, फिर दोनों एक डिब्बे में मिठाई लेकर मंदिर पहुँच जाते हैं। भगवान श्री राम के चरणों में मिठाई रखकर भोला कहता है, प्रभु, आपने आना बंद क्यों कर दिया? सुमित्रा कहती है, यह आप क्या कह रहे हैं? भोला बोला, ध्यान से देख श्री राम की मूर्ति को। सुमित्रा मूर्ति देखती है तो उसकी आँखों से आँसू बहने लगते हैं, क्योंकि मूर्ति के अंदर उसी बूढ़े आदमी की झलक दिखाई दे रही थी। सुमित्रा बोली, प्रभु, मुझे माफ़ कर दीजिए। आप स्वयं भोग लगाने आते थे, मैं मूर्ख आपको पहचान ना सकी। मंदिर से आकर भोला ने दुकान खोली, उसकी मिठाई पहले की तरह बिकने लगी, लेकिन उस दिन से प्रभु राम नहीं आए। अब भोला और सुमित्रा सुबह दुकान खोलते ही भगवान का भोग लगाते, उसके बाद दुकान के बाहर खड़े होकर मिठाई आने जाने वाले लोगों को बांट देते। उन्हें आज भी इंतज़ार था कि शायद प्रभु किसी और वेश में आ जाएँ। जय श्री राम।